Hi everyone, welcome to JR Tutorials. I am your friend Rahul Jaiswal. तो दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी स्टडीज भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। तो वंस अगेन चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। तो आज का जो वीडियो है वो होने वाला है आप लोग का प्रॉब्लम सेट का वीडियो, क्योंकि यार आप लोग के लिए पूरा सिलेबस हर एक सब्जेक्ट का ऑलरेडी हमने पढ़ाया हुआ है, वो भी दो दो बार। तो आपके लिए पूरे वीडियोस हर एक चैप्टर के lecture by lecture videos available है, तो आप जब मर्जी आप उसको ओपन करके देख सकते हो। पूरा प्लेलिस्ट हमने अपडेट करके रखा हुआ है। साथ ही में अगर आप यूट्यूब पे भी सर्च करोगे तो आपको हमारे वीडियोस देखने मिल जाएंगे। तो प्लीज उसको देखिए, कंसेप्ट को क्लियर कीजिए और अपने एंड से जितना हो सके मेहनत करके अच्छे मार्क्स एग्जाम में लेकर आइए। ठीक है, आप लोग के लिए रिवीजन कराने के लिए एक तरीके से आप बोल सकते हो हमने प्रॉब्लम सेट भी पढ़ाना शुरू किया है और कई सारे प्रॉब्लम सेट हमने कंप्लीट करा दिए मैथ्स वन एंड मैथ्स टू के। तो मैथ्स टू का ही हमारा चल रहा था सेकंड लास्ट चैप्टर, जिसका नाम क्या है दोस्तों, मैथ्स टू का सेकंड लास्ट चैप्टर का ट्रिग्नोमेट्री। इसका प्रॉब्लम सेट हम करा रहे थे और आज इसका पांचवा लेक्चर है। आप देख सकते हो कि हर दिन हम लोग तीन तीन चार चार एग्जाम्पल्स आपके लिए ले रहे हैं और ये जो ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर है कई सारे एग्जाम्पल जो है वो प्रूफ that के ऊपर डिपेंडेंट है। तो आज भी हम लोग जो प्रूफ that वाला एग्जाम्पल है क्वेश्चन नंबर फाइव का, तीन एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन नंबर सेवन, एट and nine. तो ध्यान से देखिएगा, ये क्वेश्चंस जो है वो दिखने में बहुत ज्यादा टफ होते हैं। अगर आप कंसेप्ट के हिसाब से नहीं जाओगे तो आपको ये एग्जाम में टफ भी लगेगा, लेकिन अगर आप इसको प्रैक्टिस कर लोगे कंसेप्ट समझ के तो डेफिनेटली इस चीज को आप सॉल्व कर पाओगे और अच्छे से अच्छा मार्क्स एग्जाम में स्कोर कर सकोगे। ठीक है, तो चलिए वीडियो की शुरुआत करेंगे। जैसे कि आप जानते हो कि हमने कई सारे एग्जांपल्स ऑलरेडी करा रखे हैं, तो आज सबसे पहले हम कराएंगे एग्जांपल नंबर सेवन। तो चलिए देखते हैं एग्जांपल नंबर ये सेवन है क्या। हमको क्या करना होता है, कभी भी आपको प्रूफ that आया, आपको प्रूफ that क्या करना है कि sec raise to six x minus tan raise to six x is equal to one plus three sec square x multiply by tan square x, ये हमें प्रूफ करना है। तो हमेशा की तरह हम ले लेंगे लेफ्ट हैंड साइड। तो let the left hand side is equal to sec six raise to x, मतलब sec raise to six x minus tan raise to six x, इसको हमने ले लिया। अब इसी को हम सॉल्व करेंगे। तो कैसे सॉल्व करेंगे, पहला स्टेप क्या हो जाएगा, अगर आप देखोगे इसमें सेक के ऊपर सिक्स है यानी पावर सिक्स है, तो अगर इसको ऐसे में लिखूं यानी कि सेक अगर जो है, अगर इसको मैं ऐसा लिखने की कोशिश करूं कि सेक स्क्वायर एक्स और इसके ऊपर क्यूब लिख दूं तो क्या फर्क पड़ेगा। जैसे कि हम अब एक चीज जानते हैं, ए रेस टू एम और ये पूरे raise to n is equal to a raise to m into n, बराबर यही होता है। यानी कि ये सेक रेस टू सिक्स है तो सिक्स का मतलब क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स का क्यूब, यानी टू मल्टीप्लाई बाय थ्री सिक्स ही आएगा इन शॉर्ट। तो वही चीज हमने किया, तो हमने इसको इंडाइसेस का लॉ का इस्तेमाल करके हमने इस तरीके से लिखा। बाकी minus tan raise to six x जो है इसको मैं एज it is वैसे का वैसे ही लिख सकता हूं। ठीक है, ये आपको समझ में आ गया होगा। अब ये जो सेक है ये हमको पता है एक फॉर्मूला है, हमने बहुत पहले से ही पढ़ रखा है, one plus tan square x, one plus tan square theta is equal to sec square theta, ये हम लोग को पता ही है। One plus tan square theta is equal to sec square theta, तो ये सेक स्क्वायर थीटा है, बराबर सेक स्क्वायर थीटा है। अब इसका हम लोग लिख सकते हैं one plus tan square theta, तो इस चीज को मैं लिख सकता हूं ना one plus tan square theta, theta मतलब यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे थीटा नहीं है, यहाँ पे एक्स है, तो one plus tan square x और इसका क्यूब, और ये minus ten raise to six x जो है वो ऐसे का वैसे ही रख रहा हूं मैं, अभी फिलहाल मैंने कोई चेंजेस नहीं किया। अब यहाँ पे आप देखोगे तो ये वन है प्लस टेन स्क्वायर एक्स और इसका क्यूब है, तो कहीं ना कहीं आपको देखने में पता चलेगा कि ये वन है, ये ए होगा और ये टेन स्क्वायर एक्स जो है ये बी होगा, यानी a plus b the whole cube है। तो a plus b the whole cube का फॉर्मूला लगा सकते हैं हम लोग। तो क्या होता है a plus b the whole cube का फॉर्मूला याद है आपको, क्या है formula? A cube plus three a square b plus three a b square plus b cube, यही हमारा फॉर्मूला था। तो अप्लाई कर सकते हैं फॉर्मूला, चलो अप्लाई करके दिखाता हूं आप लोगों को। देखो यहाँ पे ध्यान से, एक एक स्टेप ध्यान से आपको देखना है। तो ए क्यूब, ए कौन है वन, वन का क्यूब कितना होता है वन ही होता है, प्लस क्या है आगे थ्री ए स्क्वायर बी, मतलब थ्री ए स्क्वायर, ए का स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर वन ही रहेगा, तो लिखने की कोई जरूरत नहीं है डायरेक्ट। फिर one a square b, b क्या है यहाँ पे टेन स्क्वायर एक्स, तो टेन स्क्वायर एक्स हो गया, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पे देखो plus three a b square, तो plus three a b square, तो ए है वन तो थ्री मल्टीप्लाई वन थ्री रहेगा, लिखने की जरूरत नहीं। और ए बी स्क्वायर मतलब टेन स्क्वायर एक्स का भी स्क्वायर, ये हो गया बी स्क्वायर। और लास्ट में क्या है आपके लिए प्लस बी क्यूब, यानी प्लस बी कौन है यहाँ पे टेन स्क्वायर एक्स, बराबर टेन स्क्वायर एक्स बी है और इसका क्यूब हो जाएगा, यानी बी क्यूब हो जाएगा। और लास्ट में ये जो minus ten raise to six x है वो तो लिखेंगे ही हम लोग, ये तो लिखेंगे ही ना, ये तो a plus b the whole cube का फॉर्मूला यहां तक एक्सपांड हुआ और ये minus ten raise to six x वो तो आएगा ही आएगा यहाँ पे, ठीक है ना। इसको थोड़ा और साइड में सरकाते हैं हम लोग ताकि स्पेस को हम लोग अच्छी तरीके से यूटिलाइज कर पाए। यहाँ पे थोड़ा सा और मैं डाउनवर्ड ले लेता हूँ इसको। चलो ये आपको समझ में आ रहा है, एक पार्टीशन यहाँ पे क्रिएट कर देते हैं इस प्रकार से, क्लियर देख पा रहे हो आप लोग। ये जो है ना ये आपका फॉर्मूला से, तो इसको तो हम मिटा देंगे बाद में, बस इसको ध्यान से देखो। अब ये चीज जो अगर आपको देख रहा है यहाँ पे, आप इसमें क्या कर सकते हो बताओ, one plus three tan square x है plus three tan square x है। यहां पे अगर आप देखोगे इसमें भी तो ये one plus three tan square x और ये थ्री टेन स्क्वायर एक्स का स्क्वायर है, तो दोनों में क्या दिख रहा है आपको, कॉमन दिख रहा है, करेक्ट है। दोनों में आपको कहीं ना कहीं क्या नजर आ रहा है, कॉमन नजर आ रहा है, ठीक है। तो यहां पे आप कॉमन निकाल सकते हो क्या, one plus three tan square x को जो है आप क्या कर, कर सकते हो, पूरा का पूरा ये कॉमन निकाल सकते हो। तो आपने ये थ्री टेन स्क्वायर एक्स को जो है वो पूरा पूरा कॉमन ले लिया, ठीक है। तो one plus three tan square x जो है ये पूरा कॉमन हो जाएगा, करेक्ट है। अंदर क्या बचेगा, अंदर क्या बचेगा बताओ, अंदर बचेगा यहाँ पे वन प्लस और ये टेन स्क्वायर एक्स, बराबर, अंदर ये बचेगा। और ये आपका जो है देखो यहाँ पे ध्यान से, हमने क्या किया, ये वन वन तो पहले से ही था, ये थ्री टेन स्क्वायर एक्स यहां पे भी है और यहां पे भी है, देखो ध्यान से, ये थ्री टेन स्क्वायर एक्स है, यहां पे भी है, यहां पे है, तो हमने क्या ले लिया, कॉमन ले लिया। अब यहां पे जब कॉमन ले लिया तो क्या बचेगा, इसका वन बचा, इसका वन बचा प्लस ये टेन स्क्वायर एक्स बचा, क्योंकि इसके पास स्क्वायर था, देखो इसके पास दो था तो दो में से एक तो बाहर लिख दिया और एक यहां पे लिख दिया, तो ये हो गया। अब इसकी बारी है तो प्लस टेन स्क्वायर एक्स का क्यूब बराबर। अब इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं ना, अगर आप देखोगे ध्यान से, देखो वापस से मैं आपको ये चीज बता रहा हूं, वापस से ये चीज बता रहा हूं, देखो ध्यान से, इस चीज को आपको समझना पड़ेगा तभी आपको समझ में आएगा। इसको यहाँ पे मैं फिलहाल इसको रफ करता हूं, अगर आप ध्यान से देखोगे क्या हो रहा है, यहाँ पे इक्वल का साइन आप डाल सकते हो। यहाँ पे क्या हो रहा है, कलर चेंज किया, देखो ये वन था, वन ही लिखा। अब ये three tan square x plus three tan square x का स्क्वायर है, तो कहीं ना कहीं इन दोनों में three tan square x, three tan square x common है, तो मैंने three tan square x common ले लिया, ब्रैकेट में डाल दूंगा। तो जब three tan x square x जब मैंने बाहर मतलब कॉमन के तौर पे ले लिया, तो यहाँ पे क्या बचेगा वन, तो यहाँ पे आ गया वन, बीच में है प्लस, प्लस लिख दिया, और ये थ्री टेन स्क्वायर एक्स जो है इसका स्क्वायर था ना, तो स्क्वायर था तो मतलब दो था ये, तो एक तो यहां लिख दिया और एक अंदर लिख दिया। फिर ये बचेगा प्लस टेन का स्क्वायर एक्स का क्यूब, तो ये क्या हो जाएगा ten raise to six x बचेगा, और ये minus ten raise to six x. इसको कलर सेम रहने दो अभी फिलहाल, बाद में चेंज करते हैं। देखो यहाँ पे ये तो सेम है, plus ten raise to square का क्यूब क्या हो जाएगा ten raise to six x, और ये minus ten raise to six x वैसी का वैसे ही। अब यहाँ पे अगर आप देखो, आप कलर चेंज कर रहा हूं, यहाँ पे आप देखोगे तो ten raise to six x, ये minus ten raise to six x, दोनों कैंसिल हो जाएंगे, सिर्फ इतना हमारे पास बच रहा है, करेक्ट है। हमको अगेन पता है कि one plus tan square theta is equal to sec square theta होता है, यानी इस पूरे के जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, सेक्स स्क्वायर एक्स लिख सकते हैं इस पूरे के जगह पे, बाकी आगे कुछ है ही नहीं। ये बचा है हमारे पास one plus three tan square x multiply by हो गया सेक्स स्क्वायर एक्स, ठीक है, ये हो गया हमारे पास इतना, करेक्ट है। अब यहाँ पे आप देख लो ये सभी चीज क्या है, मल्टीप्लीकेशन में ही है, तो वन प्लस तो रहेगा ही। अब थ्री टेन स्क्वायर एक्स है तो थ्री वैसे का वैसे यहाँ पे लिखता हूँ, मल्टीप्लाई बाय ये सेक्स स्क्वायर एक्स को मैं पहले लिख लेता हूँ और बाद में टेन स्क्वायर एक्स को लिखता हूँ, चलेगा ना, कोई परेशानी है क्या यहाँ पे? क्योंकि ये तीनों क्या है, three tan square x multiply by sec square x, ये थ्री भी टेन के साथ क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है, तो ये तीनों आपस में मल्टीप्लाई, तो चाहे सेक्स स्क्वायर एक्स पहले लिखो बाद में टेन स्क्वायर एक्स लिखो, कोई फर्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा। तो one plus three multiply by sec square x into tan square x, और यही चीज हमें पूछा था one plus three sec square x multiply by tan square x, यानी कि यही चीज आपको प्रूव करना था, is equal to right hand side, और आप लिख सकते हो यहाँ पे हेंस प्रूव्ड, ये चीज आपने यहाँ पे साबित करके दिखा दिया हेंस प्रूफ के तौर पे। क्लियर? देखो यार दूसरे पेज की जरूरत ही नहीं पड़ी, ये आपका बस रीजन है, रीजन आप लिख सकते हो यहाँ पे, ये इसका रीजन है, फॉर्मूला हेंस प्रूफ। कितना इजी एग्जांपल था, लेकिन क्या लगा इसमें आप लोग का थोड़ा कंसेप्ट लगा और थोड़ा सा आपको सोचना पड़ा कि किस प्रकार से आप चीज ये कर सकते हो। बहुत इजी होता है, बहुत अच्छी तरीके से हमने आपको ये चीज भी सॉल्व करके दिखा दिया। अब चलते हैं हमारे सेकंड क्वेश्चन पे, जो आज के लिए दूसरा क्वेश्चन है हमारा, इसको भी ध्यान से देखो, इसको करना क्या है हम लोग को। देखो ये क्वेश्चन क्या है, समझो इस चीज को, क्या बोल रहा है, tan theta upon sec theta plus one is equal to sec theta minus one upon tan theta. Again यहां पे हम लोग क्या ले लेंगे, लेफ्ट हैंड साइड ले लेंगे, तो let the left hand side is equal to tan theta upon sec theta plus one, ये हमने लेफ्ट हैंड साइड ले लिया। अब ये जब ले लिया तो मुझे यहां पे क्लियर कट दिख रहा है कि ये tan theta upon sec theta plus one है। ये कभी भी डिनोमिनेटर में अगर कुछ ऐसा आता है सेक थीटा प्लस वन या फिर कुछ ऐसा, मतलब दो टर्म आता है ना प्लस वाला या फिर माइनस वाला, तो हमेशा क्या करो डिनोमिनेटर को रैशनलाइज करो। तो यहां पे एक वर्ड लिख लो आप, यहां पे कर लो, लिख लो यहां पे रैशनलाइज Rationalise the denominator, rationalise the denominator. तो जब भी रैशनलाइज हम लोग करते हैं डिनोमिनेटर को तो वो क्या होता है, रैशनलाइजेशन का मीनिंग क्या है कि जो चीज है यहाँ पे, जैसे ये tan theta upon sec theta plus one जो है, इसका अगर डिनोमिनेटर को रैशनलाइज करना है, यानी इसके जैसा ही दिखने वाला, बस साइन चेंज करके मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर दो। यानी कि मल्टीप्लाई क्या करना पड़ेगा हम लोग को, ये जो सेक थीटा प्लस वन था इसको हम लोग लिखेंगे sec theta minus one upon sec theta minus one, same same, क्योंकि ये क्या हो जाएंगे, कैंसिल होके वन बन जाएंगे, मतलब इसका कोई वैल्यू नहीं रहता। लेकिन हमने इस डिनोमिनेटर को देखा और उसी का रैशनलाइज यहां पे किया। अब इससे होगा क्या, इससे ये होगा, अगर आप देखो नेक्स्ट स्टेप में, इससे ये होगा कि टेन थीटा जो है वो मल्टीप्लाई हो जाएगा किसके साथ, सेक थीटा माइनस वन के साथ मल्टीप्लाई हो गया, ये ऊपर ऊपर वाले मल्टीप्लाई हो गया और नीचे नीचे वाले मल्टीप्लाई हो जाएंगे कि sec theta plus one multiply by sec theta minus one. तो यहां पे आप देख सकते हो ये a plus b a minus b क्या हो जाएगा, a square minus b square हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे ऊपर same to same tan theta sec theta minus one और नीचे आपका देखोगे तो sec theta plus one sec theta minus one. यहाँ पे आप क्या फॉर्मूला लगा सकते हो, यहाँ पे आपका a square minus b square वाला फॉर्मूला लग सकता है, यानी a plus b a minus b वाला फॉर्मूला। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, a plus b a minus b, a square a plus b a minus b क्या है, तो a square minus b square, मतलब ए स्क्वायर मतलब ये हो जाएगा sec square theta minus b square मतलब वन का स्क्वायर मतलब वन ही रहने वाला है। ठीक है, ये आपको समझ में आ गया। चलो ठीक है, बहुत अच्छी बात है, यहां तक आपको क्लियर हो गया होगा। तो चलो इसको थोड़ा और नजदीक ले लेते हैं। ठीक है, चलो अब नेक्स्ट स्टेप में अगर आप देखोगे ऊपर वाले को फिलहाल मैं कुछ कर नहीं रहा हूं, मैं वैसे का वैसे छोड़ रहा हूं। मान लो tan theta divide by sec theta minus one, उसको मैंने एज it is छोड़ दिया, लेकिन जो नीचे वाला पार्ट दिख रहा है आपको sec square theta minus one, तो ये जो sec theta sec square theta जो माइनस वन है, ये क्लियरली आपको पता है एक फॉर्मूला है हमारा। क्या फॉर्मूला है कि one plus tan square theta is equal to sec square theta, बराबर, ये फॉर्मूला है हमारा ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी जो कई बार हमने यूज किया। तो अगर ये वन को उधर भेज दूंगा तो ये टेन स्क्वायर थीटा अकेला बच जाएगा यहाँ पे, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये सेक्स स्क्वायर थीटा हो जाएगा और ये प्लस वन उधर आके माइनस वन हो जाएगा, यानी sec square theta minus one के जगह पे हम लोग लिख सकते हैं टेन स्क्वायर थीटा, यानी इसके जगह पे हम लोग यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, टेन स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल आराम से लिख सकते हैं। रीजन यहाँ पे लिख दो, रीजन यहाँ पे लिख दो। रीजन क्या है कि भैया one plus tan square theta जो होता है is equal to sec square theta होता है, इसके लिए ये फॉर्मूला बना हमारा। अब यहां पे अगर आप देखोगे ये टेन थीटा ये टेन स्क्वायर थीटा है, तो ये पूरा टेन थीटा और एक ये स्क्वायर वाला टेन थीटा कैंसिल, तो ऊपर सिर्फ बचेगा हमारा सेक थीटा माइनस वन, नीचे बचेगा अकेला सिर्फ और सिर्फ टेन थीटा। और अगर आप ध्यान से देखोगे इस पर्टिकुलर राइट हैंड साइड को, तो sec theta minus one upon नीचे टेन थीटा है, मतलब सेम टू सेम ये क्या आ गया आप लोग का राइट हैंड साइड आ गया। हम लोग लिख सकते हैं देयरफॉर हेंस प्रूव्ड, ये चीज हमने क्या करके दिखा दिया, प्रूव करके दिखा दिया भैया, आ गया खत्म कहानी।
कितना इजी क्वेश्चन था। I know, ऐसा नहीं बोलूंगा कि बहुत इजी है यार, कोई भी कर सकता है, लेकिन वो इंसान जरूर कर सकता है जिसको पूरा कंसेप्ट समझा है, वो प्रैक्टिस कर रहा है, मेहनत करके ऐसे एग्जांपल्स को बार बार सॉल्व कर रहा है, तो इससे उसका माइंडसेट इतना स्ट्रांग हो जाएगा, शार्प हो जाएगा कि ऐसे एग्जांपल्स एग्जाम में आएंगे तो बिंदास वो सॉल्व करेगा, वो घबराएगा नहीं। यही होता है यार प्रूफ that में, हम डरते हैं। जब मैं भी जब टेंथ में था ना, तो मेरी जर्नी मैंने आपको कई बार बताया, ट्रिग्नोमेट्री में ही के वजह से ही मेरे दो मार्क्स चले गए, नहीं तो फुल मार्क्स मिलते थे मेरे को बोर्ड में। ये ट्रिग्नोमेट्री प्रूफ that confuse कर देता है कभी कभी कि कौन सा फॉर्मूला लगेगा क्या लगेगा, लेकिन जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे, मैंने उस टाइम पे उतना नहीं किया था, लेकिन आप लोगों को मैं अगेन बोल रहा हूँ प्रैक्टिस ज्यादा करो, अलग अलग टाइप के एग्जांपल सॉल्व करो, जितने भी प्रूफ that वाले एग्जांपल है सभी को सॉल्व सॉल्व करो। और मैंने ऑलमोस्ट सभी चीज कराया प्रॉब्लम सेट के, ठीक है। तो चलो आज का एक और एग्जाम्पल हम लोग सॉल्व कराएंगे। कौन सा क्वेश्चन है देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर नाइन जो है उसको भी फटाफट से हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, सॉल्व करा लेते हैं, ठीक है। चले दोस्तों, ओके, क्या है अगला क्वेश्चन, चेक करें क्या बोल रहा है। Tan cube theta minus one upon tan theta minus one is equal to sec square theta plus tan theta. चलो कोई बात नहीं, पहले हम लोग ले लेंगे लेफ्ट हैंड साइड। तो let the left hand side is equal to tan cube theta minus one upon tan theta minus one, ठीक है। अगर आप इसको ध्यान से देखोगे, ये टेन क्यूब थीटा है, मतलब टेन क्यूब थीटा मतलब tan raise to three theta. अगर इसको वन के ऊपर भी अगर मैं क्यूब लगा दूं तो कुछ फर्क पड़ेगा, वन का क्यूब वन ही होता है। तो ये कैसा दिख रहा है आपको, ये a cube minus b cube दिख रहा है, और a cube minus b cube का हमारे पास एक फॉर्मूला था, याद है? अगर आपको नहीं याद है तो मैं लिखाता हूं यहाँ पे a cube minus b cube का एक फॉर्मूला है, that is that is a minus b bracket में a square minus a b plus b square. यही फॉर्मूला है, क्रॉस चेक कर लो, a minus b a square plus a b plus b square है, माफ करना, ठीक है ना, a square plus a b plus b square. तो ये आपका फॉर्मूला है जो कि आप लोगों को बाय हार्ट करना है। जैसे बचपन में a plus b the whole square, a plus b the whole cube आपने पढ़ा हुआ है, वैसे ये भी एक फॉर्मूला है a cube minus b cube का, कि ए माइनस बी कर दो और multiply by a square plus a b plus b square कर दो। तो इसमें, इस ऊपर वाले में हम ये फॉर्मूला लगा सकते हैं क्योंकि ये भी a cube minus b cube जैसा दिख रहा है। तो अगर मैं इस फॉर्मूले को अप्लाई करता हूं तो क्या हो जाएगा फॉर्मूला, ए माइनस बी, तो ए माइनस बी मतलब टेन थीटा ए है माइनस बी कौन है वन, तो टेन थीटा माइनस वन, फिर ब्रैकेट में a square plus a b plus b square, तो ए स्क्वायर कौन हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा, बराबर, प्लस ए बी कौन हो जाएगा tan theta multiply by one, जो कि वही टेन थीटा ही रहेगा, और प्लस बी स्क्वायर, तो बी कौन है यहाँ पे वन, तो वन का स्क्वायर is one, यही रहेगा, और ये पूरा होल डिवाइडेड बाय क्या रहेगा नीचे आपका टेन थीटा माइनस वन रहेगा, करेक्ट है। ये क्यों आया, because of this formula, ये क्यों आया, because of this formula. अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ऊपर भी टेन थीटा माइनस वन है, नीचे भी टेन थीटा माइनस है, तो एक दोनों एक दूसरे को क्या कर सकते हैं, पूरा पूरा कैंसिल आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो क्या बच रहा है सिर्फ और सिर्फ बताओ, ऊपर बच रहा है यहाँ पे tan square theta plus tan theta plus one, ठीक है, tan square theta plus tan theta plus one, नीचे कुछ नहीं बच रहा है, मतलब नीचे वन हो गया, तो कुछ लिखने की जरूरत नहीं। अगर आप इसको ध्यान से देखोगे, ये tan square theta plus one, तो इसको मैं ऐसा लिख सकता हूं क्या, वन प्लस, यानी पहले वन लिख रहा हूं मैं, प्लस लिख रहा हूं, और ये टेन स्क्वायर थीटा ऐसा लिख सकता हूं, one plus tan square theta, और ये टेन थीटा को अलग से लिखता हूं, ठीक है। और एक चीज आप जानते हो, क्या जानते हो कि one plus tan square थीटा जो होता है वो क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा होता है। ये कई बार हमने इस्तेमाल कर लिया, सबसे ज्यादा तो इसी को इस्तेमाल कर लिया हमने पूरे पूरे चैप्टर के अंदर, करेक्ट है। तो ये जो one plus tan square theta है इसके जगह पे हम लोग सेक स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूं सेक स्क्वायर थीटा और ये प्लस टेन थीटा। और अगर आप नजर डालोगे किसके ऊपर, राइट हैंड साइड के ऊपर, तो वही है, देखो sec square theta plus tan theta, sec square theta plus tan theta, तो आ गया भैया आप लोग का। यहां पे लिख देना है is equal to R H S, और लास्ट में आपको एक फेवरेट डायलॉग जो कि है हैंस प्रूव, यानी कि आपने इस चीज को भी प्रूव करके दिखा दिया बड़े आराम से, कोई दिक्कत नहीं हुई, कोई बहुत ज्यादा रॉकेट साइंस नहीं लगा है, बस आपका कंसेप्ट और कुछ फॉर्मूलेज जो कि आपको पहले से ही पता होंगे, आपने मेहनत करके पहले से प्रैक्टिस कर रखी होगी। तो यही चीज है, बस आपको लगाते जाना है, अपने आप आंसर आ जाएगा राइट हैंड साइड के बराबर। यही इस तरीके से हमने इसको क्या कर दिया दोस्तों, सॉल्व करके आप लोग को दिखा दिया। क्लियर, समझ में आ गया? तो बस दोस्तों यही था हमारा आज का लेक्चर वीडियो जिसमें हमने आपको बहुत सारे प्रूफ दैट करके दिखा दिए। अब इसमें से बहुत सारे प्रूफ दैट आपके एग्जाम में हो सकता है पूछे, और मैं तो चाहता हूं जो मैंने कराए हैं वही पूछे, उम्मीद करता हूं जरूर से आए और आप लोग भी अच्छे अच्छे से मार्क्स स्कोर कर पाओ। ठीक है, तो चलो आज के लिए इतना ही। और भी कुछ बचे हुए क्वेश्चंस हैं इस प्रॉब्लम सेट में से, तो उसको आगे वाले आने वाले लेक्चर्स में हम डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, तो चलो आज वीडियो एंड करते हैं। ये वीडियो उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, जितना लाइक करोगे उतना अच्छा मोटिवेशन हमें मिलता है। जितना हो सके शेयर करो अपने सभी दसवीं के छात्रों, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स जो भी होंगे उनको शेयर करो। उनको पता है या फिर नहीं पता है तो जरूर से बताओ कि हमारे चैनल पे आपको हर एक टाइप के लेक्चर वीडियोस, हर एक सब्जेक्ट का और इवन वन शॉट वीडियोस, अगर आपके एग्जाम नजदीक है तो वन शॉट लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे हमारे चैनल पे, जो कि आपको हेल्प करेंगे रिविजन के लिए। तो प्लीज शेयर करते रहो और फर्स्ट टाइम चैनल पे आओ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। ठीक है दोस्तों, तो चलो जल्दी मिलेंगे फिर एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.